इस हर्मीशन दें एश्कार्ट पिछले के तरह ही है इसलिए इस सिमेट्रिक थेहां अगर यह हर्मीशन इसका मतलर एश्कार कांजूगेट इखी कोड़ एड़ी आएगा तो एश्कॉआर की बात कर रहा है तो एश्कॉआर का ट्रांजूगेट आप ले लो है ना यहां से क्या हो जागा यहां से इस तरीके से आपको यहां लगा दीजिए तो एक रांस्पोज इसक्वायर और यह एक बराबर मतलब एक स्कॉर्ट तो मिल गया आपको हर्मीशियन है ना ऐसे इसक्यू मान के आप इसकूर में पिछले तरहा ही भासन वारेक नहीं आ रही है फोर्थ यह जीज हर्मीशियन इफंड लिफ आई यह जिजिजी स्क्यू हर्मीशियन यह को हर्मीशिय और लेते हैं अगर यह को हर्मीशिय अगर यह को इसका ड्रान्सपोर्ज लेने में पर यह चाहेगा रहे ना पर यह को पर लगा दो वे ´ माइनुस का आई और याज होगा और ट्रांस्पोज जो है, ऍहना किरेगा आई पर आई पर नहीं काम करेगा, माइनस का आई मही न आई और याज किर ट्रांस्पोज कनक्र नहीं होगे है, स्वंद्र तो आएगा पूरा यहीं चीज पूरा आ गया वासनबारी न लेकिन निगेटिव के इस साथ तो अपका इस मतलब क्या हो जाएगा इसक्यू हर्मिशियन दूसरे सब्सक्राइब करना है कुछ इसमें कल दीजिए ऐसा कुछ दिखा लेंगे बहुत सिंपल से चीज़ें बहुत सिंपल आप तेज भी बहुत है है कि नहीं आप लोग है तेज नहीं है अलों को पढ़ा रहे हैं क्या क्या बाते आपको ध्यान रखनी है रैंक आफ मेर्टिक्स में आपको किन बातों का ध्यान रखना है सबसक्ता है तो सबसे पहली बात की यहां करेगा सबस्क्राइब करेगा इसकार वाली कोई क्टिशन नहीं है इसकौर हो भी सकता है और कोई मैट्रिक्स जो है वो ध्यान समझेगा कोई मैट्रिक्स ए है जिसका आडर है यम क्रोस एन कोई मैट्रिक्स ए है जिसका आडर है यम क्रोस एन अगर मैं इसका रैंक बोल रहा हूं कि इसका रैंक आर है पीस इसका क्या मतलब है इसका मैं बोला हूं रैंक आर इसका मतल मिलेगा जिसका जो आडर होगा वह आरक्रास अगर इस मैट्रीस का आडर यहां है अगर इसका रेंक है पिष्ट मेंट्रीक्स का एक कोई सब मैट्रिक्स होगा है ना जिसका आडर आरक्रास और होगा और उसका जो डिटर्मिनेंट होगा वह नाटिक पूलजीरों होगा जीवासन मारे की नहीं आ रही है अभी नहीं आ रही है तेकिन आपको सब्सक्राइब कर दो आपको जो मिलता जाएगा उस्व मैट्रिक्स मिलता जाएगा वह दो सम मैट्रिक्स से हैं बढ़ी आसानी से मैट्रिक्स अभर भड़ा सकते हैं बहुत से सम मैट्रिक्स यह तहुं आ रही है फिए अगर आडर यंग्रोस न है đo उसका का रेंक आरव और रहे है तृसका ये होता है कि उस matrix का एक सन्मैक्रिक्स जरूर होगा जिसका कया होगा है लिए मैंने क्या वह बला कि उस matrix जिसका आ्डर यंग क्रॉस जरूरें करेंग तो दर्बने टीर कि उसके टाइस उसका एक ऐसा स्प्स्द्रिक्स जरूर एक्जिस्ट करेगा मतलब कि एक से अधिक भी हो सकता है एक कम से कम एक ऐसा सब मैट्रिक्स जरूर इक्जिस्ट करेगा जिसका आडर आर क्रास आर होगा और इसका डिर्मिनेंट नाटिकुल जीरो और इसके ऊपर आडर का इसके ऊपर आडर का जो मैट्रिक्स होगा मत प्लस टू क्रास आर प्लस टू बातना लिए इसके ऊपर इसके ऊपर आडर के जितने भी स्पार मैट्रिक्स होंगे उन सबका कि यह सबस्ते पास यह है जिसका आडर कितना है इसका आडर है तो अब मैं बोला कि इस मैट्रिस का जो है कि इसका मतनल यह है कि इस प्रॉज सीवें आडर के मैट्रिक्स का एक ऐसा सब मैट्रिक्स होगा जिसका आडर होगा इससे ऊपर आडर का मतलब फोर क्रास फोर फाइब प्रॉस फाइब इसके ऊपर आडर के जो भी सब मैट्रिक्स मिलेंगे उन सब का डिटर्मिनेंट क्या होगा इक प्रॉज रही कि नहीं होसे तभी कोई समस्या नहीं है कि जो आएगा कैसे आएगा कैसे करना वह मैं मताँगों कैसे करना एक चीजों को सब्सक्राइब तरीका होता है कि डिफनेशन को समझ के निका लिए और कुछ नियम है है ना उस नियम के अक्वार्डिंग भी रहें कि निकाले देकुल तीन तीन में कम चिकम है जिसके दौर सकते हैं ऐसा कुछ देगा अपको ठीक है तो यह चीज है अपनों को अच्छा बताओ जो भी रैंक होता है उतने आडर का स्कॉर मैट्रिक्स होना चीए जिसका डिटर्मिनेंट क्या होना चीए नाटिक पोल जीरो और उससे उपर आडर का जो स्कॉर मैट्रिक्स होगा उस म पांच आठ चलो माली मैं यह बोल दिया ऐसे चार आप्षण एक मैट्रीश देदी इसका आडर वह निकालने तरीका तो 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 स्टीक हो कैसे निकालते हैं वाले जब पेपर आते हैं कंप्रिशन में या किसी में भी तो वहां निकालने नहीं जाएंगे आप सब्सक्राइब लगाएंगे नहीं तो फसेंगे आप अच्छा अब लगाएंगे नहीं तब भी आप बताना है इसका बुलाइथ हो सकता है तक नॉलेज के साथ बताएं एक मैट्रिक्स ए है जिसमें 5 रो साथ कालम है इस मैट्रिक्स रैंक 5-6-7-8 में से क्या हो सकता है और कोई बताएं अब बताव रहानी तो एक शिक्स और का सब्मेट्रिक्स एजिस्ट करना चीए अब बताओ पांचे रो है साथ कालम तो चरेंजाए एक शुक्रो सैंग सोते कि अस होने का मतलब होना सब्सक्राइब होगा उसे छोटा नहों तो तो साथ होगा उसमें नमर्या कहां से पढ़ जाएंग गया है उसका आड़र चाक्राज श्वाहों नाची एक सा मेट्रिक्स का उसके तो च्छड़ाज श्राफ साम मैं भी नहीं करेंगा इसमें मैक्सिमम मट कितने अड़र का स्कॉार मैंठीक्स म पांच ही पॉसिवल हो सकता है अब बता रहा हूं आपको इस ही होता है अब इक्जाम में देखा हुआ है तो रैंक क्या होगा तो रैंक क्या होगा इसे ही सब्सक्राइब करते हैं कुछ लोग रखते हैं निकालने लेकिन अगर जिसको समझ में आ रहा है अच्छे तरीके से वह अराम से टिक मार के निकल जाता है कोई दिक्कत उसको नहीं होती है और सेट ऐसा ही करता है कि आपको निकालना न पड़े जैसे अभी आपको दे देगा आप टू थ्री फॉर फाइफ है ना थ्री वन जीरो टू माइनस वन टू थ्री पॉर ऐसे दे दिया यह थ्री को सब्सक्राइब कर देखो अगर चार हो सकता है इसका सब्सक्राइब सकता है नहीं मैक्सिमम जो इसका इसका जो सब्सक्राइब मिलेगा इसका जो मैक्सिमम आडर का सब्सक्राइब सब्सक्राइब मिलेगा और थ्रीक्राइब होगा तो रैंग तीन साधिक तो होई नहीं सकता वासन वालेगी यह सब्सक्राइब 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 कि आपको लगाना नपड़े को कहीं ने कि कुछ ऐसा जरूर उसमें दिया रहेगा या कुछ ने कुछ उसमें ऐसा जरूर होगा जिसको समझते ही पकड़ते ही आप बता दोगे कि एंसर सब्सक्राइब कि नहीं पगड़ लगाने का देखो लगाके निकालूँ तो अब तरफी अच्छी है तब भी आप रैंग निकालना इंदर कर लोगे अराम से कर लोगे प्रैक्टिस अच्छी है तो उसितकर आपके इसी ही और भी पीस की तर सब्सक्राइब लोग को राइंक का डिफिनेशन फिर ना इच्वाफ आदू एक्चुल ने मेटा जो किसी मेट्रिस का राइंक होता है जो राइंक जितना भी होता है इसका मत्द्द्द उस मेट्रिस को जब हम लोग उससे इलिमेंटरी ओपरेशन लगाते हैं जानते हैं आप लोग उसको किसी ही इलिमेंटरी आपनेशन करेंगे कितने ही इलिमेंटरी ओपरेशन कर दो अगर्व अब हैं कि उस मैट्रिक्स में कुछी भी आपनेशन किसी नघीर अट लगा दो लेकिन आपको डो नटीलोपू मिलेगा की कैंजेग्शेर्ओ जिसके सभीएलिमेंट जी रोख ए सभीएलमेंट जैन। जिरू जैन। जिरू लूट म किसे नहीं होती इश्के बौलिये जिरू किषे सभीएलिमेंट जीरू उसके बार वह मैं दिखा दे सकता है। एक नजिरो रोग में कम से कम कोई एक नजिरो इलमेंट होना चीए ऐसा रोग जिरो रोग होने के लिए सब दिखाऊंगा तो आप देखेंगे कि अगर रैंक दो है जो आइसा रोग जरूर मिलेगा जो टी में जिरो में रहेगा और state जिरो जाएंगे और state रोग जिरो हो जाएंगे वसनवारी है यह चीज़र रैंक का मतलब है ना टुष्षी का वह είναι यह डिपनेसल लिखा देता हूं कुछ बाते लिखा देता हूं जिनको ध्यान में रखेंगे तो आपकी mcq portion easily solve हो जाएंगे ठीक है चलिए लिखिए इसको definition rank of matrix heading निखेश में a number small r a number small r is set to be rank of matrix capital A a number small r is set to be rank of matrix capital A a matrix capital A half order half order m cross n half order m cross n हो गया m cross n if it possesses the following two properties if it possesses if it possesses following two properties it possesses following two properties number first number first there is at least one non zero minor there is at least there is at least there is at least one one non zero minor non zero minor half a half capital A half order small r यह उसका ऐसा माइनर मतला वहीं सम मैट्रिक्स ही बात हो रही है आफ ओर्डरी स्मॉल आप सेकंड नमबर माइनर को फेक्टर निकालते हैं आप लो ठीक्या हो इची सेकंड नमदे every minor of order every minor of order r plus 1 every minor of order r plus 1 हो गया r plus 1 is 0 हर minor जो r plus 1 मतलब r से ज्यादा होगा क्या होगा 0 is 0 आगे लिके आप प्राराण